प्रिय मित्रों, मैं आज चाईबासा में आया हूँ और सीएस प्रधान जी ने हमारे बागवानी प्लांट का डिमांड किया था और इनकी नर्सरी विजिट करने में आया हूँ कि कितने प्लांट जीवित हैं या कोई पौधा मर गया, क्योंकि पौधे का इंश्योरेंस भी होता है। अगर कोई पौधा बाई इत्तेफाकन मर जाता है तो पैंतालीस रुपये इंश्योरेंस चार्ज मैं लेता हूँ और पौधे को नया लाकर जनरेट करता हूँ। मगर मैं देखा कि मेरा एक भी पौधा बागवानी में डेट नहीं किया है। तो हमारे कंपनी के संचालक विक्रम महतो जी कुछ इस प्लांट के बारे में, कंपनी के विषय में अपना मंतव्य देंगे। विक्रम जी।
नमस्कार दोस्तों, मैं royal life agro India private limited के मार्फत से आप लोगों को एक संदेश देना चाहता हूँ। ये जो देख रहे हैं महागुनी का पेड़, ये कम से कम 25 से 30 फीट लंबा है। ये पौधा मात्र और मात्र 18 महीना का पौधा है। ये 18 मंथ में आपको 30 से 35 फीट ये ग्रोथ हो गया है। लोगों का एक और संदेश देना चाहता हूँ कि लोग के अंदर में भावना है कि कहीं भी अगर प्लांट लगाएँगे तो उसके नीचे खेती नहीं होगा, लेकिन हमारे ये सीएस प्रधान जी ये कम से कम यहाँ 200 प्लांट लगाए हैं, महागुनी का प्लांट लगाए हैं। उसके बीच में बहुत सारे आम लगाए हैं, लंगड़ा, मालदा, अमरपाली, हिमसागर, गुलाब, अल्फांसो, गुलाब खास, यानी सभी वैरायटी के इन्होंने आम लगाया, लीची लगाया। और इनके अंदर में तरह तरह के आप लोग नीचे कैमरामैन थोड़ा सा नीचे करेंगे, आप देख सकते हैं इसके नीचे गोभी का खेती है, बगल में भिंडी लगाया हुआ है, टमाटर लगाया हुआ है, प्याज लगाया हुआ है, यानी सभी तरह का ये ऑर्गेनिक अनाज भी यहाँ उत्पाद कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये महागुनी का पौधा एक ऐसा पौधा है जो मिट्टी को नाइट्रोजन देता है और इस मिट्टी को उर्वरक बनाता है। उर्वरक बनाने का मतलब ये है कि यहाँ आपको जो नाइट्रोजन की आवश्यकता होता है मिट्टी में, आपकी जो भी फसल होता है उस फसल, फसल को अच्छा प्रोटीन मिलने के लिए नाइट्रोजन दिया जाता है। वो अलग से जैसे आप मार्केट में यूरिया डीएपी देते हैं तो वो चीज लगाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगा। ये जो नाइट्रोजन देता है जिनके मार्फत से बगैर यूरिया डीएपी का यहाँ आप 100% ऑर्गेनिक अनाज उत्पाद कर सकते हैं और अपने शरीर को ये ऑर्गेनिक अनाज अगर आप सेवन करते हैं तो आज अपने अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। आज के डेट में ऑर्गेनिक अनाज एक औषधि, एक अमृत के समान है। तो दोस्तों, आप इसके अंदर में आप सारे धान, चावल, गेहूं, मक्का ऑल टोटल चीज खेती आप कर सकते हैं, सभी प्रकार का खेती कर सकते हैं। जैसे आप अन्य किसान आज के डेट में अगर कोई भी अनाज, धान, गेहूं, मक्का कुछ भी लगाता है तो देखते हैं कि दुकान से बोरा का बोरा यूरिया डीपी ले आता है और धान पे छीड़ देता है। उसको देख करके बगल वाला किसान भी छीड़ता है, उसका बगल वाला भी किसान छीड़ता है, उसका बगल वाला भी किसान छीड़ता है। पूरे दोहर में किसान क्या करता है, यूरिया डीपी छीड़ देता है। सिर्फ धान पे नहीं, यहाँ तक कि आलू, प्याज, गोभी, टमाटर, मूली, गाजर, बैंगन जो भी फसल किन रहा है किसान, वो के किसान क्या कर रहा है, दुकान से बोरा का बोरा यूरिया डीपी ले आ रहा है, मिट्टी में सान दे रहा है, उसी मिट्टी में आलू टमाटर का पौधा को गाड़ दे रहा है और उसी पौधा से फिल्टर करके किसान क्या खा रहा है, यूरिया डीपी। दोस्तों, ओरिया डीपी खाने की वजह से आज इंसान का आयु जो है सौ साल, वो पचास साल में बुज़ुर्ग हो जा रहा है। इंसान का शरीर सही से जवान भी नहीं हो पा रहा है और उसके शरीर में पचास तरह का बीमारी आ जा रहा है। उस बीमारी का जड़ और फसाद कौन है? ओरिया डीपी। तो दोस्तों, अगर आप इस तरह से अगर आप खेती करेंगे, इस पौधे के नीचे अगर आप खेती करेंगे तो 100 परसेंट ऑर्गेनिक अनाज उत्पाद होगा दोस्तों। और ऑर्गेनिक अनाज अगर आप खाएँगे तो आपके शरीर स्वस्थ रहेगा, आपका 99 परसेंट बीमारी से मुक्त रहेगा। दोस्तों, ये अनाज खाने से, ऑर्गेनिक अनाज खाने से आपका शरीर का इम्यूनिटी पावर जो रहे, हमेशा बरकरार रहेगा, यानी स्वस्थ रहेगा। तो दोस्तों, मेरी कहना, अगर आप मेरे मैसेज अगर मेरी युवा अगर आपके कानों तक अगर जा रही है तो ये पौधा लगाने का प्रयास कीजिए दोस्तों। मात्र ये पौधा यानी 220 रुपया दाम है। 220 रुपया में हम आपके दरवाज़ा तक पहुँचा के दे रहे हैं और यही पौधा लगाना दोस्तों। आज सी एस सर से सामने है। सी एस सर, आप यहाँ पौधा लगाए हैं, आपको कैसा फील हो रहा है?
बहुत अच्छा है। इस पौधा को हम लगाए हैं। कंपनी जो रेट देते हैं उसका बीच में हम अपना माध्यम से पचास रुपया का जो ऑर्गेनाइजर जो दवाई होता है, केचुआ का खाद और उसमें केलवर, चेलाकोल, चेलामिन, ये सारे जो मटेरियल होता है, समुंदर से घास जो निकलता है, उसी का जो खाद बन के आता है, वही खाद देने का बाद में आज आप सभी किसान देखिए, थोड़ा सा हम पैसा अपना माध्यम से खर्चा किए हैं और ये 18 महीना में मैं 30 फीट तक टारगेट बना सका। तो थोड़ा सा तीन साल का बाद में और थोड़ा मटेरियल डालने से हम 10 साल में ये फुल मैच्योरिटी हो जाएगा और एक पौधा का कीमत आ सकता है एक लाख रुपया। इसमें कोई रोके नहीं।
राइट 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 तो
क्या बात क्या बात। अच्छा सर मैं एक ही विक्रम जी कहना चाहूँगा कि हमारे सीएस प्रधान जी चाईबासा के मेरे प्लांट का कंट्रोलर हैं डिस्ट्रीब्यूटर हैं।
हम्म
ये पूरी चाईबासा में प्लांट डिस्ट्रीब्यूट किसान को कर रहे हैं और एक एक पेड़ दो दो लाख रुपए के एल के बीमा के रूप में खड़ा है।
जी जी जी
गिरे दिन भी आ जाएँगे। एक पेड़ की कीमत प्रधान जी ने बोला कि पंद्रह साल के बाद एक लाख मिलेगा।
जी राइट
अगर इन्होंने एक सौ पेड़ लगाया है तो प्रधान जी का एक करोड़ तो पक्का मिलेगा आपको।
ज़रूर ज़रूर।
तो क्या किसान इतना दूरी की बात कितना एरिया है कितना डिसमिल है?
ये बाईस डिसमिल ज़मीन में मैं दो सौ अड़तालीस पौधा लगा।
बाईस डिसमिल में क्या किसान खेती करके एक करोड़ कमा सकता है कभी? कभी नहीं कमा सकता है। मैं विक्रम जी एक ही बोलना चाहूँगा कि क्या मैं देख रहा हूँ कि कुछ आपने पौधा यहाँ प्लांट स्टॉक भी रखा है तो यानी कि आप प्लांट स्टॉक भी दे रहे हैं सप्लाई देने के लिए ये सारे वेराइटी के प्लांट जो दिख रहे हैं इनकी वेराइटी जरा मुझे बताएँ किस वेराइटी काम है?
जी जी। सर ये फ़ोन सब कलम किया हुआ है ठीक ना?
जी जी
इन साल जैसे मंजर तो अभी सब आम में लग गया है इन इस आम को लगाएँगे नेक्स्ट ईयर ये भी आम मंजर देना चालू कर जाएगा।
जी। अच्छा जी कर जाएगा।
यानी कि वन ईयर्स में ही आपको फल देना चालू हो जाएगा आम भी अमरूद भी लीची भी यानी हमारे पास जो भी फलदार वृक्ष है सभी फलदार वृक्ष वन ईयर्स में ही फल देना चालू करेगा।
जी। अच्छा जी अच्छा जी।
तो दोस्तों मैं आपको इस पौधे के बारे में जो मैं आपको मैसेज दिया ये पौधे के बारे में जो मैं आपको बता रहा हूँ ये पौधा दोस्तों किसान को आत्मनिर्भर बनाएगा। अगर प्रधान जी बता रहे हैं कि एक पौधा अगर एक लाख तो कोई भी किसान अगर सौ पौधा अगर लगा लेता है तो हंड्रेड परसेंट वो किसान करोड़पति बन सकता है।
पक्का
हंड्रेड परसेंट करोड़पति बन सकता है। आज कोई भी किसान, जैसे आज बड़े बड़े कंपनियाँ हैं, जैसे बहुत सारे उद्योगपति कंपनी है, किसान के प्रति कोई भी नहीं सोच रहा है। इंडिया का पहला एक ऐसा कंपनी है royal life agro India private limited, जो किसान को हित के बारे में, किसान को आत्मनिर्भर बनाने के बारे में ये कंपनी बहुत बड़ा कदम उठाई है, जिसे किसान को जागरूक करके, जैसे किसान को पेड़ पौधा लगवा करके कल के डेट में कंपनी ही पौधा को परचेज करेगी और किसान को पैसा देगी और किसान करोड़पति हंड्रेड परसेंट बन सकता है। ये जो पौधा देख रहे हैं, एक पौधा मिनिमम पचास हजार से एक लाख रुपया का पौधा एक एक पेड़ होगा। अगर कोई भी किसान, कोई भी किसान अगर एक सौ पौधा लगा लेता है तो किसान हंड्रेड परसेंट करोड़पति बन सकता है। और ये छोटा सा जगह, छोटा सा जगह में इतने सारे प्रधान जी पौधा लगाए हैं, इस पौधा हंड्रेड परसेंट आज से दस साल बाद एक प्रधान जी करोड़पति हंड्रेड परसेंट बनेंगे। तो हर किसान करोड़पति बनने के लिए, क्योंकि इसमें जो फायदा है, आज अगर कोई 220 रुपया को अगर कोई बैंक में भी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो 10 साल में ज्यादा से ज्यादा 400, 500, 600 होगा, इससे ज्यादा पैसा नहीं होगा। लेकिन अगर 220 रुपया का एक प्लांट लगा लेंगे तो मिनिमम, मिनिमम पचास हजार से एक लाख रुपया आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा। दोस्तों मेरी बात अगर आपको समझ में आ रहा है कि अगर आप प्लांट लगाते हैं तो पचास हजार से एक लाख रुपया ये फल फूल पत्ता ऑक्सीजन सारी चीज देगा। जाते जाते ये आपको पचास हजार से एक लाख रुपया ये पेड़ आपको दे के जाएगा। अगर ये प्लांट को आप लगाते हैं, ये प्लांट को अगर आप लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आने वाला फ्यूचर में आप करोड़पति बनेंगे मेरे दोस्त। थैंक यू दोस्तों, बहुत ज्यादा लंबा वीडियो होगा इसलिए कम ही समय में इस मैसेज को शांत करता हूं। बाकी मैं ये पौधा को लगाए हैं सीएस प्रधान सर, ये सीएस प्रधान सर अपने जुबान से ये बात को रखेंगे।
विक्रम जी।
मैं चाहूंगा कैमरामैन थोड़ा सा सीएस प्रधान से दो शब्द अपने मैसेज को रखेंगे, ये कैसा लगा?
जी जी प्रधान जी प्रधान जी मैंने चाईबासा में विजिट किया आपकी नर्सरी।